ये एक इंक्लाइंड प्लेन है जिसके अंदर एक बॉक्स रखा है और बॉक्स के अंदर हमने एक प्रोजेक्टाइल फेंका और वो प्रोजेक्टाइल फेंका हमने अल्फा एंगल जो बना रहा है प्लेन से, ठीक है। इस एंगल पे हमने एक, ये वर्टिकल दिख रहा है लेकिन वर्टिकल नहीं है, ये अल्फा एंगल पे फेंका है हमने, ठीक है। So with some speed u and alpha with the bottom, find the distance along the bottom this will go, and if horizontal displacement is 0 in ground frame, then what is the speed of the box with respect to ground? पहले मैं what is the, what, what distance it will move along the bottom of the box. तो with respect to box करते हैं, उसमें देख लेंगे कितना चला है, ठीक है। अच्छा, अब इंक्लाइन प्लेन पे along the plane acceleration होता है जी साइन थीटा और परपेंडिकुलर टू प्लेन इस डायरेक्शन में होता है जी कॉस थीटा, तो ये पता होगा आपको। So now with respect to box, अभी प्रोजेक्टाइल हवा में जस्ट फेंका है हमने, ठीक है। तो बॉक्स इधर इंक्लाइन कर रहा है with ji, with A x कह लो या जी साइन थीटा कह लो, है ना। और जो बॉल हवा में अब चली गई है उसका भी इस डायरेक्शन में उतना ही है ए एक्स। तो with respect to box A x तो इसका खुद का है ही और इसका बॉक्स का खुद का पीछे की तरफ जुड़ गया, तो इसका बॉक्स के रेस्पेक्ट में इस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन ज़ीरो है, ठीक है। Along the incline acceleration is zero. Dot dot से मैं बता रहा हूँ कि नेगेटिव ऑफ जो इसका खुद का बॉक्स का एक्सेलरेशन है, ठीक है। सो ये जो सॉलिड है वो उसका खुद का है और डॉट डॉट वाला जो बॉक्स का है उसका नेगेटिव हो गया। अब एक ही एक्सेलरेशन बचता है नीचे की तरफ ए वाई। तो अब इसको देखो यार, ये तो एक प्रोजेक्टाइल टाइप का सिस्टम हो गया ना अंदर, तो ये सिर्फ ए वाई है, तो बॉक्स को ऐसा लगेगा कि एक सिंपल प्रोजेक्टाइल बनाता हुआ जा रहा है, ठीक है। तो जो जहाँ गिरेगा वो, तो उसकी रेंज हम अपने टिपिकल प्रोजेक्टाइल वाले फॉर्मूले से लगा निकाल सकते हैं, बस जी की जगह हम ए वाई डाल देंगे। So we know range is u square sine two theta by g. तो इस केस में रेंज हो गई, तो यू तो यू ही है, थीटा की जगह हो गया अल्फा और जी की जगह हो गया a y. So u square sine two alpha by a y कितना है, जी कॉस थीटा, ठीक है। सेकंड में देखिए रिजल्टेंट हमें बताया वर्टिकल, तो रिजल्टेंट मतलब, अ, वो ऐसे ऊपर गया और नीचे आ गया, तो इसकी एक्स डायरेक्शन वेलोसिटी ज़ीरो है ग्राउंड फ्रेम में, और ग्राउंड फ्रेम में स्पीड क्या होती है, with respect to box plus velocity of box, ठीक है। तो let's say with respect to box ऐसे फेंका, इसमें वेलोसिटी ऑफ बॉक्स जुड़ गई, velocity of box obviously will be parallel to incline, है ना। तो इससे पैरेलल ये जुड़ी है velocity of, so this, this is velocity of box, this is velocity of, uh, particle with respect to box, ठीक है। सो इसका रिजल्टेंट आ गया ऊपर की तरफ वर्टिकल, तो ये ऐसे ग्रीन ऊपर जाएगा ग्राउंड फ्रेम में और वापस नीचे आ जाएगा। तो ये वेक्टर ट्रायंगल क्लियर होना चाहिए आपको। तो पूछा गया है what is the speed of the box, तो वी भी निकालना है हमको। तो देखें क्या क्या दिया हुआ है। सो थीटा ये है, तो ये एंगल भी थीटा हो जाएगा क्योंकि ये वर्टिकल है ना। आपको अगर नहीं चमक रहा हो तो मैं बता देता हूँ, ये थीटा है तो ये भी थीटा हो गया, तो ये 90 माइनस थीटा हो गया, तो सॉरी सॉरी ये नहीं हुआ ना, तो ये, ये थीटा है तो ये थीटा हो गया, तो ये वाला एंगल क्या हुआ, ये हुआ pi by two minus theta, ठीक है, ठीक है। अच्छा ये तो मैं थीटा ये अलग कलर से बना देता हूँ, ठीक है। So this is theta, so this is also theta, so this red is pi by two minus theta. Alpha angle से हमने लॉन्च किया है, अगर पैरेलल है तो ये एंगल भी अल्फा है, तो हमको वी बी चाहिए, तो हम क्या करने वाले हैं ना, बेसिकली एक्स कंपोनेंट्स सब बैलेंस करने वाले हैं, तो वी बी का भी हमको एक्स कंपोनेंट चाहिए, तो ये एंगल चाहिएगा, तो इसीलिए हमने निकाला है। So this angle is same as this angle and this angle is pi by two minus theta. और ये जो वेलोसिटी है इसका एक्स कंपोनेंट के लिए हमको अल्फा चाहिए, ठीक है, तो वो अल्फा ही है, अल्फा के टर्म्स में ही आंसर निकालना है। So velocity of particle with respect to box plus velocity of box is velocity of particle. So resultant is vertical, so horizontal component velocities are balanced, ठीक है। तो ये जो दो वेक्टर्स हैं इनके हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट्स बैलेंस्ड हो जाएंगे। तो इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट क्या हुआ, ये जो भी है V P B sine this this angle, छोटा सा एंगल, और छोटा सा एंगल क्या है, pi by two minus theta minus alpha, ठीक है। So V P B which is nothing but U, so U sine red वाला माइनस ये ग्रीन वाला, तो ये छोटा सा angle, so pi by two minus theta minus alpha, तो ये प्लस एक्स में हो गया, माइनस एक्स में क्या हुआ, V B sine this angle, so this angle is pi by two minus theta, so is equal to V B sine pi by two minus theta. तो यहाँ से करें आप तो वी बी आ जाएगा U cos theta plus alpha by cos theta, ठीक है।